ये है दोस्तों Samsung Ecobubble technology के साथ आने वाला 7 kg का एक fully automated top load washing machine और इस वीडियो में इसकी अनबॉक्सिंग, सेटअप और एक इनिशियल इंप्रेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको आइडिया रहे कि अगर आप ये प्रोडक्ट Amazon या Flipkart से मंगाते हैं तो किस तरीके का, का पैकिंग आता है, साथ ही साथ आपको क्या क्या एक्स्ट्रा सर्विसेज देखने को मिलती है। हालांकि मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर से आपको अलग अलग कलर्स मिल जाते हैं, साथ ही साथ आपको 7 kg, 8 kg का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। तो जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग आपको बाय करना है, जो कि वीडियो में आगे आपको पता चल ही जाएगा। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं stay techy यूट्यूब चैनल, जहाँ पर हम होम अप्लायंसेस के बारे में बात करते हैं। इंटरेस्टेड होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो अच्छा लगेगा लाइक कर देना। आप चलो स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग के साथ। तो कुछ इस तरीके से आपको पैकिंग करके प्रोडक्ट भेजा जाता है दोस्तों, और जब भी आप Flipkart या Amazon से ऑर्डर करते हैं तो प्रोडक्ट को ओपन करके आपको दिखा दिया जाता है और आप चेक कर लेना कि कोई भी फिजिकल डैमेज है या फिर नहीं, तब जाकर के आप अपना ओटीपी देना। तो सब तरफ से दोस्तों हमने वेरीफाई कर लिया था और यहाँ पर से अगर मैं आपको दिखाऊं जो एमआरपी है यहाँ पर से प्रोडक्ट का आप देख सकते हैं साढ़े बाईस हजार के अराउंड यहाँ पर से आपको देखने को मिलता है। खैर यहाँ पर से आप देख सकते हैं ये है पावर कॉर्ड। इसके अलावा ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं ये एक तरीके से रैट से बचाएगा, इसको नीचे की तरफ इंस्टॉल किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों कुछ जो पाइप के कनेक्शंस होते हैं वो आपको देखने को मिलते हैं, वो थोड़ी देर में मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। इसके अलावा जो ड्रेन पाइप है वो भी आपको अंदर की तरफ देखने को मिलता है, इसको भी हमें कनेक्ट करना पड़ता है। नेक्स्ट यहाँ पर से आपको एक बुकलेट भी देखने को मिलता है दोस्तों, जिसको आपको ओपन कर लेना है और अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। यहाँ पर से ये जो क्लिप आपको मिलता है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये हमें ड्रेन पाइप में इंस्टॉल करना पड़ता है। और इसके अलावा एक और स्क्रूज भी आपको देखने को मिलते हैं जिसको हम यूज करेंगे। बाकी यहाँ पर से जो क्लीनिंग ये सब के प्रोसेस है वो इसके लीफलेट में देखने को आपको मिल जाता है। खैर इसके फिजिकल ओवरव्यू की बात कर लेते हैं तो ऊपर की तरफ से दोस्तों samsung की ब्रांडिंग है और वॉश साइकिल के पूरे प्रोग्राम आपको देखने को मिलते हैं, ऑन और ऑफ कर सकते हैं और यहाँ पर से पॉज और प्ले भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा पूरी फंक्शनैलिटी यहाँ पर से डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है, इसमें हम थोड़ी देर में चर्चा करेंगे। खैर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप देख पाओगे पहले ही जैसे ओपन करते हैं आप, कि इसमें जो आपको डोर दिया गया है वो सॉफ्ट क्लोजर मैकेनिज्म के साथ आता है, यानी कि तुरंत से ये नीचे की तरफ बंद नहीं होगा, आवाज नहीं आते हैं, एकदम आराम से धीरे धीरे नीचे उतरता है, बहुत ज्यादा सेटिस्फाइंग लगता है। एंड टॉप की तरफ से दोस्तों आपको यहाँ पर से लिक्विड ब्लीच यूज करने का ऑप्शन मिल जाता है और अगर आप डिटर्जेंट इंसर्ट करना चाहते हैं तो इस वाले पैनल को आप बाहर की तरफ स्लाइड कर सकते हैं और यहाँ पर से आप जो भी डिटर्जेंट यूज करते हैं उसको लगा करके अंदर की तरफ से पुश कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर से कुछ स्टिकर्स दिए गए हैं और आप देख सकते हैं इनका टोल फ्री नंबर भी यहाँ पर मेंशन किया गया है और ये जो क्यूआर कोड दिया गया है यहाँ पर से आप प्रोडक्ट को रजिस्टर कर सकते हैं, मैनुअल डाउनलोड कर सकते हैं और कस्टमर सपोर्ट को भी ले सकते हो। खैर ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों ये 5 स्टार के रेटिंग के साथ आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर से भी बहुत सारी जानकारी लिखी गई है, लाइक एनर्जी कंजम्पशन क्या होगा और जितना भी कपड़ा आप इंसर्ट करते हैं पर केजी के हिसाब से ये वाटर का कंजम्पशन करता है। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड की तरफ आप देख सकते हैं, आप अपने फिंगर्स को यहाँ पर से इंसर्ट करके इधर उधर इसको ले जा सकते हैं, क्योंकि ये प्रोडक्ट थोड़ा तो भारी है और इनफैक्ट राइट साइड की तरफ भी आपको ये चीज देखने को मिल जाता है। बाकी बैक साइड की तरफ से दोस्तों आप देख सकते हैं जो कोल्ड वाटर का इनलेट होता है उसका पॉइंट यहाँ पर दिया गया है और किस तरीके से आप यूज कर सकते हैं उसका पूरा प्रोसेस यहाँ पर से एक्सप्लेन कर दिया गया है। यहाँ पर से मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से कनेक्ट करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर से दोस्तों इस तरफ आप देख सकते हैं हॉट का ऑप्शन है, बट ये क्लोज है क्योंकि ये प्रोडक्ट हॉट वाटर को सपोर्ट नहीं करता है। बाकी मॉडल नंबर यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। वायर आप देख सकते हैं काफी लंबा है और नीचे की तरफ से जो ड्रेन वाटर का आउटलेट है वो आपको देखने को मिल जाता है। अब मटेरियल की बात करते हैं तो जो टॉप का आपको लीड देखने को मिलता है उसमें आपको जो ग्लास मिलता है वो हाई क्वालिटी का ग्लास है, ये जल्दी टूटेगा नहीं और इनफैक्ट जो सॉफ्ट क्लोजिंग यूज किया गया है उसकी वजह से इसकी ड्यूरेबिलिटी और हो जाती है। इसके अलावा ये जो प्रोडक्ट है ये पूरी तरीके से मेटल कंस्ट्रक्शन के साथ आता है, लॉन्ग लास्टिंग है और यहाँ पर कोई भी रस्ट नहीं लगेगा क्योंकि अच्छी क्वालिटी का पेंट का यूज किया गया है। और अंदर की तरफ से स्टेनलेस स्टील डायमंड ड्रम मिलता है, साथ ही साथ जो पल्सेटर है दोस्तों वो भी हाई क्वालिटी का यूज किया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैजिक लिंट फिल्टर का भी यूज किया गया है, वो भी हम आपको थोड़ी देर में दिखाते हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर से आपको टू इयर्स का कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलती है और 20 साल का आपको वारंटी इनके मोटर के अंदर देखने को मिलता है, क्योंकि मोटर भी बहुत हाई क्वालिटी का यूज किया गया है, तब जाकर के आपको इतना ज्यादा वारंटी samsung प्रोवाइड कर रहा है। अब इंस्टॉलेशन की बात करते हैं तो samsung के तरफ से खुद जो टेक्नीशियन होते हैं वो आएंगे और वो खुद इंस्टॉल करेंगे, सब कुछ का सेटअप करके आपको बताएंगे। बट फिर भी मैंने ये प्रोसेस अपने से खुद से करके आपको दिखाया इस वीडियो में। तो पहले तो इस प्रोडक्ट को हमने नीचे की तरफ से लिटा दिया था अच्छे से, और सबसे पहले इस वाले फ्लैप को हम नीचे की तरफ से इंस्टॉल करेंगे ताकि कोई भी जो रैट ये सब होते हैं ना वो अंदर की तरफ ना चले जाएं। तो कुछ इस तरीके से आपको स्लाइड करना है और जो एक स्क्रू आपको दिया गया था उसको यहाँ पर से आपको लगा लेना है अपने स्क्रू ड्राइवर की मदद से, बस काम हो गया। अब नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है ड्रेन पाइप को इंस्टॉल करना। तो ये पाइप जो आपको मिला था उसको यहाँ पर से सिंपली आपको लगा लेना है, लेकिन ये जो पार्ट आप देख पा रहे हैं क्लिप, इसको भी पहले अंदर की तरफ से इंस्टॉल कर लेना एंड then कुछ इस तरीके से दोस्तों आप प्रेशर लगा करके यहाँ पर से इंसर्ट कर सकते हैं, तो ये बाहर की तरफ से नहीं निकलेगा जो कि आप देख सकते हो। और ड्रेन पाइप के एंड में एक क्लिप टाइप का बना हुआ है जो कि आप अपने washing machine के पीछे हुक कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर से मैं आपको दिखाता हूं ऐसा दिखेगा। अब नेक्स्ट और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि वाटर का जो इनपुट होता है उसे कैसे यहाँ पर से इंस्टॉल किया जाता है। तो ये सारा काम तो टेक्नीशियन खुद कर देते हैं, बट मैं आपको यहाँ पर से करके दिखाता हूँ। ये जो आपको प्रोडक्ट मिलता है ये बॉक्स के अंदर दे दिया गया था, इसको सिंपली आपको ओपन कर लेना है और आप चाहो तो टैप पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से इसको ओपन करना चारों तरफ से और टैप के एंड में दोस्तों कुछ इस तरीके से आप इसे लगा करके इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके अंदर आपको वॉशर ये सब भी देखने को मिलता है ताकि पानी लीक ना हो, तो उस तरीके से आप यूज करना। एंड then फिर जो प्लास्टिक वाला मॉड्यूल है उसको यहाँ पर से आप रख करके इंस्टॉल कर सकते हैं, जो कि आप वीडियो में अच्छे से देख सकते हैं। नेक्स्ट जो पाइप आपको मिलता है उसमें स्प्रिंग टाइप का आपको मैकेनिज्म मिलता है, इस तरीके से आप इंसर्ट कर सकते हैं और यहाँ पर से आप पानी का आउटपुट भी चेक कर सकते हो। और जो washing machine का कोल्ड इनपुट पॉइंट है दोस्तों उसमें एक फिल्टर भी लगा हुआ है, डायरेक्टली आप यहाँ पर से कुछ इस तरीके से रोटेट करके इंस्टॉल कर सकते हैं। एंड then फिर टैप को ओपन करके एक बार चेक कर लेना, अगर पानी के लीकेज होते हैं तो थोड़ा सा आपको इसको अच्छे से टाइट कर देना है एंड then फिर आप देख पाओगे कि पानी बिल्कुल लीक नहीं कर रहा है। इसके बाद जो ड्रेन पाइप है उसको यहाँ पर से जो हमने हुक किया था उसको निकाल लेते हैं कुछ इस प्रकार से। और जो यहाँ पर से ड्रेनेज का ऑप्शन मिलता है आपके घर पे जहां पर भी होगा वहां पर से आप सिंपली लगा देना। एंड लास्टली इस मशीन को पावर देने के लिए जो भी पॉइंट होंगे आपके घर पे वहां पर से सिंपली लगा करके ऑन कर लेना। एंड एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ पूरा सिस्टम। आप देख सकते हैं टैप से हमने वाटर को कनेक्ट किया है, ऑन भी है और यहाँ पर लीकेज बिल्कुल नहीं हो रहा है। इसके अलावा जो ड्रेन पाइप है उसे मैंने ड्रेनेज में डाल दिया है एंड पावर को ऑन कर दिया है। इसके बाद मशीन को ऑन करने के लिए सिंपली ये जो पावर बटन दिया जाता है इसको आपको क्लिक करना है, मशीन आपका ऑन हो जाता है। अब यहाँ पर से दोस्तों वॉश साइकिल्स की बात करते हैं तो नॉर्मल में अगर आप रखना चाहते हैं तो यहाँ पर से आप सेट कर सकते हैं वॉशिंग साइकिल, यानी कि आप जब जब ये बटन को क्लिक करेंगे, जैसे यहाँ पर अभी मैं क्लिक किया हूँ तो ये वन शो कर रहा है और वन रिप्रेजेंट करता है नॉर्मल को। अगर आप यहाँ पर से क्लिक करोगे वन के बाद टू तो ये बेसिकली यहाँ पर से चला जाएगा क्विक वॉश पे। अब क्विक वॉश में ऑब्वियसली अगर आप जल्दी धोना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं टाइमर थोड़ा कम हो गया, इनिशियली वो 45 मिनट का था, अब ये 35 मिनट में चला गया है। और अगर आप जो इको टब का क्लीनिंग प्रोसेस में घुसना चाहते हो तो यहाँ पर से दोस्तों आपको ये एट नंबर पे जाना होता है। अब नंबर पे तो आप जाने सीख गए, लेट सपोज अगर आपको फर्स्ट ही नंबर पे जा करके क्लीन करना है तो यहाँ पर से आप देख पाओगे नंबर जो है वन पे सेलेक्टेड है और उसके बाद सिंपली आप ये बटन क्लिक कर दोगे तो ये स्टार्ट हो जाएगा इसका पूरा प्रोसेस। अगर आपको बीच में इसे ओपन करना है तो ये कुछ इस तरीके से रुक जाता है और यहाँ पर से जो डीसी है वो आपको दिखने लगेगा, यानी कि बेसिकली डोर क्लोज का एक सिंबल है जो कि छोटे अक्षरों में आपको दिखाया गया है। और इसके अंदर आपको फिर कपड़े डालने हैं या कुछ निकालने हैं तो अकॉर्डिंगली आप कर सकते हैं। उसके बाद फिर इसको इस तरीके से आप ढक दो एंड then फिर आप चेक कर पाओगे कि यहाँ पर से ये स्टार्ट हो गया है घूमना। अब डिटर्जेंट इंसर्ट करने के लिए इस वाले कैबिनेट को आपको यहाँ पर से कुछ इस तरीके से पुल करना होता है। आप देख सकते हैं पूरी तरीके से डिटर्जेंट खाली हो चुका है। यहाँ पर से आप कोई सा भी डिटर्जेंट इंसर्ट कर सकते हैं या फिर आपको अगर लिक्विड यूज़ करना है तो भी आप यहाँ पर से कर सकते हैं। और मशीन में बार बार वार्निंग आ रहा है डीसी क्योंकि यहाँ पर से डोर ओपन है। अब देखो कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पर से लगा दिया है। और आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि जो ये डिटर्जेंट है वो बबल स्टॉर्म यहीं पर से फॉर्मेशन कर दे रहा है। आप देख सकते हैं नीचे की तरफ से पानी गिर रहा है तो जो सर्फ है उसी को यहाँ पर से ये लेकर के नीचे की तरफ से जा रहा है। और ये जो ड्रम है ये पूरी तरीके से अभी घूम भी नहीं रहा है, लेकिन पानी पूरी तरीके से जो नीचे आ रहा है वो बबल का फॉर्मेशन कर रहा है। तो कुछ इस तरीके से ये काम करता है। अब चलो कुछ कपड़े को यहाँ पर से डालते हैं। तो मैंने यहाँ पर से एक नॉर्मल जो चादर होता है वो इंसर्ट किया है और इसके अलावा ये एक टॉवल है जिसको मैं यहाँ पर से डाल दे रहा हूँ। तो अभी आपने एक चीज नोटिस किया होगा कि यहाँ पर से और भी जगह है जिसके अंदर मैं कपड़े को इंसर्ट कर सकता हूँ। एंड फिलहाल के लिए यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों जो टाइम हुआ है एक बज करके उन्नीस मिनट हुआ है और ये बत्तीस मिनट का टाइमिंग लेगा। तो अभी फिलहाल आप देख सकते हैं अठारह मिनट शो कर रहे हैं और ये रिंस वाले प्रोसेस पे चला गया है। तो बेसिकली इस प्रोसेस में होता क्या है कि पहले तो ये पानी लेता है, उसके बाद फिर से ये घूमता है ताकि पूरे जो भी डर्ट है एक्स्ट्रा वो निकले, एंड then फिर थोड़ी देर के बाद फिर से घूम करके ये रुक करके सारे जो एक्स्ट्रा पानी होते हैं, जो भी वेस्ट वाले पानी होते हैं जिसमें झाग रहता है, धूल मिट्टी रहते हैं, वो पूरा निकल जाता है बाहर के तरफ से। और अभी आप देख सकते हैं दोस्तों ग्यारह मिनट बचा हुआ है और रिंस का जो पार्ट है वो ख़त्म हो गया है और स्पिन का पार्ट स्टार्ट हो चुका है। और आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरीके से घूमना स्टार्ट हो गया है एंड वाइब्रेशन बहुत रेयर आपको मिलता है, क्योंकि मेरा जो कैमरा है ये लिड के ऊपर डायरेक्टली रखा हुआ है। आवाज़ भी आप यहाँ पर से सुन सकते हैं, मैं डायरेक्टली वॉइस ओवर अभी भी करता जा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं फाइनल वॉश कंप्लीट हो गया है। लास्ट में कुछ इस तरीके का म्यूजिक सुनाई देता है और यहाँ पर से मैं टाइमिंग भी आपको दिखा देता हूँ, एक बज करके इक्यावन मिनट हुआ है। और आप देख सकते हैं कि बेडशीट का जो वाइट पार्ट है वो भी क्लीन हुआ है अच्छे से, कहीं पर भी डिटर्जेंट का दाग नहीं आया है, क्योंकि मैंने बहुत बेसिक सा डिटर्जेंट यूज़ किया था। अगर आप लिक्विड वाला यूज़ करोगे तो ऑब्वियसली आपको और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, कम यूज़ करके ज़्यादा अच्छा क्वालिटी आपको मिलेगा। एंड मैं छू रहा हूँ इसमें यार, मतलब कहीं पर बहुत ज़्यादा यहाँ पर से पानी नहीं है, एकदम सूख सा गया है एंड नमी बहुत बेसिक सी है। एंड अगर आप बरसात के समय में भी यूज़ करते हैं इस washing machine का तो पूरी तरीके से स्पिन होने के बाद आप इसे नॉर्मली बाहर के तरफ से लटका भी दोगे ना तो मुझे लगता है विद इन सम आवर्स ये पूरी तरीके से सूख जाएगा। तो सारे कपड़े को बाहर निकालने के बाद मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि हर दो हफ्तों में ये जो लिंट फिल्टर रहता है ना, इसको आप यहाँ पर से प्रेस करके कुछ इस तरीके से बाहर निकाल सकते हैं। और यहाँ पर से आपको प्रेस करना है कुछ इस तरीके से और यहाँ पर से कुछ इस तरीके से निकाल लेना है। जो भी आपके कपड़ों में धागा है एक्स्ट्रा या बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी है तो बहुत सारा चीज़ यहाँ पर से जमा होकर के आ जाता है। और एक बार जब इसको आप क्लीन कर लेते हैं तो दोबारा से कुछ इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर से लगा करके आपको प्रेस कर देना है। तो मैंने आपको इस samsung के जो टॉप लोड washing machine है उसके रिगार्डिंग सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया। और आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि यही मॉडल मैंने दो अलग अलग वेरिएंट बाय किया है, एक अपने सिस्टर के लिए और एक मैंने खुद के लिए। अब देखो मेरे घर में चार फैमिली मेम्बर्स है तो उस हिसाब से ये मेरे लिए सफिशियंट है, क्योंकि वॉश की क्वालिटी अच्छी निकल के आती है, साउंड ज़्यादा आपको सुनाई नहीं देता है। इस तरीके का जो सॉफ्ट क्लोजिंग लीड दिया गया ये भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। तो बहुत सारे इसके फीचर्स तो आपने जान लिए। तो मैं आपको इतना बोलूँगा कि चार पांच फैमिली मेम्बर्स है, आप 7 KG देख सकते हैं। बट अगर आपके घर में और ज़्यादा लोग होंगे, ज़्यादा आप कपड़े धोते हैं रेगुलर बेसिस पे बहुत ज़्यादा, तो फिर आप 8 KG के साथ जाओ, थोड़ा सा लगभग हज़ार दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा, तो वो आप चेक कर सकते हैं। और वैसे आपको ये Flipkart और Amazon दोनों जगह पे मिल जाता है, जहां से आपको अच्छे प्राइस में मिल जाता है, आप बाई कर सकते हैं। 7 KG 8 KG दोनों के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, ज़रूर चेक कर लेना। और साथ ही साथ बैंक ऑफर भी आपको मिलते हैं, डिस्काउंट भी कई बार सेल में मिल जाता है, तो वो भी चेक करके आप बाई कर सकते हैं। जनरली आपको सोलह हज़ार से बीस हज़ार के बीच में आराम से मिल जाएगा। ऑब्वियसली कुछ ऑफर रहेगा तो वो आपको देखना का काम है दोस्तों। वैसे हाँ, इसका स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से प्रोसेस यूज़ किया जाता है, वॉश कैसे करते हैं, वो सब देखना होगा तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, यहाँ पर भी क्लिक करके देख लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा। और अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है कमेंट करके ही जाना, मैं रिप्लाई जरूर देने की कोशिश करूंगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही, लाइक एंड सब्सक्राइब करके जाना। So thanks a lot for watching.